नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएसएससी सीजीएल जांच रिपोर्ट आज होगा जारी, छह में से एक पहुंचे जेएसएससी। Jharkhand सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 में अनियमितता की जांच में सहयोग के लिए सिर्फ एक शिकायतकर्ता प्रकाश कुमार सोमवार को जेएसएससी पहुंचे हैं। आयोग ने अन्य पांच शिकायतकर्ताओं कुणाल प्रताप सिंह, आशीष कुमार, रामचंद्र मंडल, विनय कुमार और प्रेमलाल ठाकुर को साक्ष्य उपलब्ध कराने का अंतिम मौका दिया था। अब आयोग मंगलवार को अपनी जांच रिपोर्ट जारी करेगा। जेएसएससी ने सभी छह शिकायतकर्ताओं को शपथ पत्र, मोबाइल फोन लेकर आने का निर्देश दिया था। वहीं शिकायतकर्ताओं के परिवाद पत्र, सीडी, पेन ड्राइव के तथ्यों की जांच और सत्यापन किया जाना था। पूर्व के पत्रों में पेन ड्राइव और सीडी का मूल स्रोत और ऑडियो वॉइस रिकॉर्ड भी उपलब्ध करने का निर्देश दिया गया था, जिसे लेकर आना था। पेन ड्राइव में रखी गई फोटो और वीडियो जिन व्यक्तियों के द्वारा बनाए गए हैं उनकी जानकारी देनी थी। साथ ही उपयोग किए गए मोबाइल कैमरे को भी देना था। आयोग ने बताया है कि छह में से एक शिकायतकर्ता प्रकाश कुमार आयोग पहुंचे हैं। उन्होंने न तो शपथ पत्र दिया है, न ही फोटो वीडियो बनाने का मोबाइल सौंपा। ऑडियो वीडियो के दस्तावेज भी नहीं दिए हैं। अब आयोग ने अपनी जांच लगभग पूरी कर ली है और मंगलवार को सभी अपनी फाइल रिपोर्ट जारी कर देगी। Jharkhand सीएम का उपायुक्तों को निर्देश, बीजेपी नेताओं पर केस दर्ज करे। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने सोमवार को सभी उपायुक्तों को बीजेपी नेताओं के खिलाफ केस दर्ज करने का निर्देश दिए हैं और कहा है कि भाजपा प्रति माह इक्कीस सौ रुपये की वित्तीय सहायता का वादा करते हुए महिलाओं से फॉर्म भरवा रही है, जो चुनाव आयोग के मानदंडों का उल्लंघन है। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने सभी उपायुक्तों को भारत के चुनाव आयोग के मानदंडों का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ मामले दर्ज करने का निर्देश दिया है। बता दें, विधानसभा चुनाव से पहले विपक्षी भाजपा द्वारा महिलाओं के लिए अपनी गोगो दीदी योजना की घोषणा के कुछ दिनों के बाद ही Jharkhand के मुख्यमंत्री ने यह निर्देश दिया है। सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने आरोप लगाया है कि भाजपा अपनी प्रस्तावित योजना के लिए प्रति माह इक्कीस सौ रुपये की वित्तीय सहायता का वादा करते हुए महिलाओं से फॉर्म भरवा रही है, जो चुनाव आयोग के मानदंडों का उल्लंघन है। आंगनबाड़ी केंद्रों पर हड़ताल के कारण लटका ताला। Jharkhand राज्य आंगनबाड़ी सेविका सहायिका संयुक्त संघर्ष मोर्चा के आह्वान पर आठ सूत्री मांगों को लेकर सेविका सहायिकाओं की राज्यव्यापी अनिश्चितकालीन हड़ताल सोमवार को तीसरे दिन भी जारी रहा। इस कारण आंगनबाड़ी केंद्रों में ताला लटक गया है। इसके कारण बच्चों को पोषाहार से वंचित रहना पड़ रहा है। वहीं टीकाकरण व बीएलओ का कार्य भी बाधित है। जिला अध्यक्ष देवंती देवी व प्रदेश सलाहकार प्रयाग प्रसाद यादव उपस्थित थे। जिला अध्यक्ष देवंती देवी ने कहा है कि जब तक सरकार हमारी मांगों को पूरा नहीं करती है तब तक हड़ताल जारी रहेगी। उन्होंने मांगों पर विस्तार से अपनी बात रखी है। जिला प्रभारी रेखा मंडल ने कहा है कि सरकार वादा खिलाफी कर रही है, सेविका सहायिका को अल्प मानदेय देकर शोषण किया जा रहा है।
उत्पाद सिपाही बहाली में मृतकों के परिजनों को मिली सहायता राशि। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने मॉब लिंचिंग के 28 पीड़ितों तथा Jharkhand उत्पाद सिपाही बहाली के दौरान दुर्भाग्यपूर्ण मृत्यु के शिकार हुए 15 युवाओं के आश्रितों परिजनों को चार चार लाख रुपए की सहायता राशि प्रदान की है। प्रोजेक्ट भवन सभागार में आयोजित कार्यक्रम में मॉब लिंचिंग की घटना में घायल एक व्यक्ति के आश्रित को एक लाख की आर्थिक सहायता राशि भी प्रदान की गई। मुख्यमंत्री ने वर्ष 2023 में रांची जिले के ओरमांझी थाना अंतर्गत मॉब लिंचिंग की घटना में मृत स्वर्गीय मिथुन सिंह खेरवार की पुत्री सोनाक्षी कुमारी को पाँच लाख रुपए का चेक सौंपा। इस क्रम में सीएम ने पीड़ित परिवारों के बीच कुल एक करोड़ बयासी लाख रुपए का वितरण किया है। मौके पर मंत्री हफीजुल हसन, मुख्यमंत्री का प्रमुख सचिव अविनाश कुमार भी उपस्थित थे। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने तीन पूजा पंडालों का किया उद्घाटन। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने सोमवार को रांची शहर के तीन पूजा पंडालों का उद्घाटन किया है। सीएम सबसे पहले खेलगांव चौक स्थित बंद गाड़ी गए। इसके बाद Ratu road RR sporting club और हरमू पंच मंदिर दुर्गा पूजा पंडाल का उद्घाटन किया है। इस मौके पर सांसद डॉक्टर महुआ मांझी सीएम के साथ थी। सीएम ने देवी दुर्गा के दरबार में शीश नवाकर समस्त Jharkhand वासियों की सुख समृद्धि, उन्नति, खुशहाली व उत्तम स्वास्थ्य की कामना की है। मैट्रिक और इंटरमीडिएट के संतानवे टॉपर आज होंगे सम्मानित। Jharkhand में पिछले दो वर्षों में मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा के संतानवे टॉपर को मंगलवार को राज्य सरकार सम्मानित करेगी। जैक, आईसीएसई और सीबीएसई के स्टेट टॉपर को तीन लाख रुपए, सेकेंड टॉपर को दो लाख रुपए और थर्ड टॉपर को एक लाख रुपए राज्य सरकार देगी। इसके साथ साथ सभी टॉपर को एक लैपटॉप और एक स्मार्टफोन भी दिया जाएगा। मुख्यमंत्री Hemant Soren और शिक्षा मंत्री बैद्यनाथ राम टॉपर्स को सम्मानित करेंगे। Jharkhand सरकार ने 2023 में मैट्रिक और इंटरमीडिएट के टॉपर को सम्मानित नहीं किया था। सरकार इस साल 2023 और 24 के तीनों बोर्ड के टॉपर को सम्मानित करने जा रही है। जैक, आईसीएसई व सीबीएसई बोर्ड में 2023 में चौवन छात्र छात्राएँ ऐसे हैं जो दसवीं बारहवीं में पहले से तीसरे स्थान पर आए थे। लातेहार में पुलिस और उग्रवादियों के बीच मुठभेड़, दो जवान घायल। लातेहार में उग्रवादी संगठन जेजेएमपी और पुलिस के बीच मुठभेड़ हुई है। दोनों ओर से 200 राउंड गोली चली है। वहीं इस गोलीबारी में दो जवानों को गोली लग गई है और वे घायल हैं। लातेहार थाना क्षेत्र के बोखा खांड जंगल में सोमवार की सुबह पुलिस और उग्रवादी संगठन जेजेएमपी के बीच मुठभेड़ की घटना हो गई। इस दौरान दोनों ओर से 200 राउंड गोली चली है। घटना के बाद पुलिस इलाके में सर्च ऑपरेशन चला रही है। उग्रवादियों से मुठभेड़ के दौरान दो जवानों को गोली लग गई और वे घायल हो गए। जवानों के घायल होने के बाद उन्हें तुरंत सदर अस्पताल लाया गया, जहां उनका इलाज चल रहा है। घायल जवानों की पहचान नरेंद्र पांडे पलामू और जवान राम सिंह सुरीन चाईबासा के रूप में हुई है।
बाबूलाल ने कहा, घर घर जाकर भरवाएंगे गोगो दीदी का फॉर्म। Jharkhand में चुनाव आचार संहिता लागू होने के पूर्व ही मुख्यमंत्री Hemant Soren द्वारा जिला पदाधिकारियों को अपने एक्स हैंडल से दिए गए निर्देशों को भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने उनकी बौखलाहट बताया है। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि वो स्वयं महिलाओं से गोगो दीदी योजना का फॉर्म भरवाएंगे। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं से कहा है कि वे गोगो दीदी योजना का फॉर्म भरवाने के कार्य को हर घर तक पहुंचाए। राज्य की महिलाओं के सशक्तिकरण और उनके उत्थान के लिए इस महत्वपूर्ण कार्य को पूरी निष्ठा और समर्पण के साथ करें। उन्होंने कहा है कि Hemant Soren सरकार इस जन कल्याणकारी योजनाओं को बाधित करने का हर संभव प्रयास कर रही है। भाजपा कार्यकर्ताओं को झूठे मुकदमे में फंसाया जा रहा है और प्रताड़ित किया जा रहा है ताकि वे अपने मिशन से पीछे हट जाए। मुख्यमंत्री Hemant Soren के एक्स पोस्ट पर असम सरकार के मुख्यमंत्री एवं Jharkhand भाजपा चुनाव सह प्रभारी हिमंत बिस्वा शर्मा ने कहा है कि चुनाव आयोग के आदर्श आचार संहिता चुनाव अधिसूचना जारी होने की तिथि से प्रभाव में आती है। अधिसूचना जारी होने तक प्रत्येक राजनीतिक दल को अपने कार्यक्रम संचालित करने का अधिकार है। Jharkhand के सत्तर हजार किसानों के केसीसी ऋण का ब्याज माफ। Jharkhand सरकार ने किसानों के हितों को ध्यान में रखकर कई योजनाएं चला रही है। राज्य में अब किसी भी किसानों को केसीसी ऋण पर किसी प्रकार के कोई ब्याज नहीं देना पड़ेगा, बशर्ते कि उक्त किसान ने अपने ऋण की राशि किस्तें समय से जमा की हो। राज्य सरकार ने इस वित्तीय वर्ष में आठ करोड़ रुपए ऋण का ब्याज बैंकों को भुगतान किया गया है। सबसे ज़्यादा Jharkhand राज्य ग्रामीण बैंक को छः पॉइंट तीन छः करोड़ रुपए का भुगतान किया गया है। इस बैंक से चौवन हज़ार आठ सौ छियासी किसानों ने केसीसी ऋण लिया था। राज्य के किसानों ने कुल बारह बैंकों से केसीसी ऋण लिया है, जिनकी कुल संख्या उनहत्तर हज़ार तिहत्तर है। उक्त किसानों ने अपने ऋण की किस्त का समय से भुगतान किया है। Jharkhand में लागू होगा एनआरसी शिवराज चौहान। केंद्रीय मंत्री और बीजेपी के Jharkhand विधानसभा चुनाव प्रभारी शिवराज सिंह चौहान ने सोमवार को बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand में अगर बीजेपी की सरकार बनी तो एनआरसी लागू किया जाएगा, नागरिकता का रजिस्टर भी बनाया जाएगा। केंद्रीय मंत्री ने समाचार एजेंसी एएनआई से बातचीत में यह भी कहा है कि विदेशी घुसपैठियों को चुन चुनकर बाहर निकाला जाएगा। चुनाव के मद्देनजर शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि Jharkhand में भाजपा का विस्तृत संकल्प पत्र जल्द ही आने वाला है। बांग्लादेशी घुसपैठियों के कारण Jharkhand की डेमोग्राफी तेजी से बदल रही है। संथाल परगना में कभी आदिवासी आबादी चौवालीस प्रतिशत थी, आज घटकर अट्ठाईस हो गई है। वोट बैंक के लालच में Hemant Soren की गठबंधन सरकार घुसपैठियों को संरक्षण दे रही है। कल्पना सोरेन का बीजेपी पर हमला, कहा जिन्हें झारखंडी तक नहीं आती वे हमारे भाग्य विधाता बनना चाहते हैं। गांडे विधायक कल्पना सोरेन सम्मान यात्रा के क्रम में सोमवार को गुमला जिले के सिसई में जनसभा को संबोधित किया। अपने संबोधन में कल्पना सोरेन ने हिमंत बिस्वा शर्मा और शिवराज सिंह चौहान पर हमला बोला है।
बिना नाम लिए कल्पना सोरेन ने कहा है कि बाहर से आए नेता जिन्हें झारखंडी भाषा भी नहीं आती, वे झारखंड के भाग्य विधाता बनना चाहते हैं। जब उनकी इच्छा पूरी नहीं होती तब वे अच्छे काम करने वालों को परेशान करते हैं। उन्होंने कहा है कि जब 2016 में झारखंड में बीजेपी की सरकार थी तो बीजेपी ने राज्य के अल्पसंख्यक विद्यालयों में शिक्षकों की बहाली बंद कर दी। उन्होंने सरना धर्म कोड के संबंध में कहा है कि हमारी सरकार ने सरना धर्म कोड का प्रस्ताव पास कर दिया और भाजपा वाले नहीं चाहते कि सरना धर्म कोड लागू हो। पलामू में लड़कियाँ माँ दुर्गे के रूपों में कर रही हैं श्रृंगार। नवरात्रि को लेकर पलामू में खूब तैयारियाँ की जा रही है। विभिन्न पूजा पंडालों के आयोजक समिति के लोग अपने अपने आयोजन को सफल बनाने के लिए जी तोड़ मेहनत कर रहे हैं। बता दें, दुकानें भी सज गई है। दूसरी तरफ युवाओं के बीच फैशन को लेकर आगे जाने की होड़ मची है। इस सबसे अलग मेदिनीनगर की कुछ लड़कियाँ खुद को माँ दुर्गे के कई रूपों से सुसज्जित कर चर्चे में आ गई हैं। माँ दुर्गे के रूप से सजी इनकी तस्वीरें तेजी से सोशल मीडिया में वायरल हो रही है। बता दें, लड़कियों को दुर्गा के रूप में सजाने की शुरुआती योगिता श्री मेकअप अकादमी से हुई है। मेकअप डिजाइनर योगिता ने बताया है कि उनके अकादमी में ट्रेनिंग लेने कई लड़कियां आती है। सिखाने के क्रम में उनका मेकअप किया जाता है। ऐसे में जब नवरात्रि का समय आया है तो कुछ अलग करने की बात सामने आई है। सीएम हेमंत से लैंड बैंक नीति कानून रद्द करने की मांग। विनोद सिंह ने 7 अक्टूबर 2024 को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखकर तुरंत कैबिनेट बैठक कर लैंड बैंक नीति व भूमि अधिग्रहण कानून संशोधन रद्द करने की मांग की है। पत्र में कहा गया है कि पूर्व की भाजपा आजसू सरकार ने 2016 में लैंड बैंक बनाया था, जिसके तहत राज्य के 22 लाख एकड़ सामुदायिक व गैर मजरूआ जमीन को चिन्हित कर लैंड बैंक में पंजीकृत किया गया था। इसके तहत कोई भी कंपनी किसी भी समय लैंड बैंक में डाले गए जमीन को चिन्हित कर बिना ग्राम सभा की सहमति के अधिग्रहण की मांग कर सकती है। सामुदायिक भूमि को लैंड बैंक में डालने से पहले ग्राम सभाओं की सहमति भी नहीं ली गई थी। यह भी कहा गया है कि रघुवर दास सरकार ने 2018 में भूमि अधिग्रहण कानून संशोधन 2017 बनाकर भूमि अधिग्रहण कानून 2013 में अहम संशोधन किया था। पीएम मोदी ने चंपाई सोरेन को फोन कर उनका हाल चाल जाना। पीएम नरेंद्र मोदी ने सोमवार सुबह झारखंड के पूर्व सीएम और बीजेपी नेता चंपाई सोरेन को फोन कर उनका हालचाल जाना है। पीएम ने बातचीत के दौरान चंपाई सोरेन से उनके स्वास्थ्य के बारे में जानकारी ली है। पूर्व सीएम चंपाई सोरेन ने उन्हें अपने स्वास्थ्य के बारे में जानकारी देते हुए कहा है कि डॉक्टरों के अथक प्रयास और आम लोगों की दुआओं से अब वह पहले से काफ़ी बेहतर महसूस कर रहे हैं। पीएम ने चंपाई सोरेन की तारीफ करते हुए कहा है कि आप अस्वस्थ रहने के बावजूद अस्पताल से ही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बांग्लादेशी घुसपैठियों के खिलाफ आयोजित आदिवासियों के महासम्मेलन में शामिल हुए। बता दें कि चंपाई सोरेन शनिवार को स्वास्थ्य संबंधी जटिलताओं की वजह से टाटा मेमोरियल अस्पताल में भर्ती करवाए गए हैं।
सीएम हेमंत ने रांची में अपोलो हॉस्पिटल के निर्माण का शिलान्यास किया। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने सोमवार को रांची के स्मार्ट सिटी में 300 बेड का अपोलो द्वारा बनाए जाने वाले मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल का शिलान्यास किया। वहीं मुख्यमंत्री ने इस्लाम नगर स्थित पीएम आवास योजना के तहत बने दो सौ इक्यानवे आवासों का उद्घाटन किया और लाभुकों को घर का चाबी प्रदान की है। इस अवसर पर सीएम ने कहा है कि स्वास्थ्य सेवा के क्षेत्र में राज्य सरकार निरंतर काम कर रही है। उन्होंने कहा है कि मुझे उम्मीद है कि अस्पताल जल्द बनकर तैयार हो जाएगा और आम लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधा मुहैया कराएगा। यहाँ सस्ते दर पर इलाज की सुविधा होगी, इसमें सभी प्रकार की बीमारियों का इलाज होगा। यह अस्पताल अब तक बन जाना चाहिए था, मगर डबल इंजन की सरकार क्या कर रही थी। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने अट्ठाईस पॉइंट सात आठ करोड़ की लागत से प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत इस्लाम नगर में बने दो सौ इक्यानवे आवासों का बटन दबाकर उद्घाटन किया है। दुर्गा पूजा को लेकर राजधानी में ट्रैफिक नियमों में बदलाव। राजधानी रांची में दुर्गा पूजा को लेकर सुरक्षा में कोई चूक न हो, इसको लेकर रांची पुलिस विशेष तैयारी में जुट गई है। भक्त बिना किसी व्यवधान के पूजा पंडालों तक जा सके और मेला का आनंद ले सके, इसके लिए यातायात व्यवस्था को भी दुरुस्त करने का काम तेज कर दिया गया है। दुर्गा पूजा के दौरान एक हज़ार ट्रैफिक पुलिस शहर की ट्रैफिक व्यवस्था को संभालेंगे। आठ अक्टूबर से ही रांची के ट्रैफिक पुलिस दो शिफ्ट में यातायात व्यवस्था को रेगुलेट करेंगे। हालाँकि पूजा को लेकर ट्रैफिक रूट में 9 अक्टूबर से परिवर्तन किया गया है। बता दें कि रांची में दुर्गा पूजा को लेकर सड़कों पर अभी से ही भीड़ देखने लगी है। वहीं इसके साथ ही ट्रैफिक प्लान भी जारी हो गया है, लेकिन ये प्लान 9 अक्टूबर से लागू होगा। ऐसे में लोगों को अभी थोड़ी और परेशानी झेलनी होगी। हालाँकि 8 अक्टूबर मंगलवार से ट्रैफिक पुलिस के जवान दिन और रात में मुस्तैद नजर आएंगे, इसको लेकर निर्देश जारी कर दिया गया है। धन्यवाद।